Hello guys, welcome back to my channel. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट update आ रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के junior court assistant recruitment notification के रिगार्ड में। जी हाँ, उनका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। अब क्या कहता है रिजल्ट और क्या होगा नोटिफिकेशन की डिटेल्स, वो हम जानेंगे आज की वीडियो में। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखना और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। अब ये लिस्ट आपको सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है main dot S C I dot G O V dot in recruitment, वहाँ पे मिल जाएगी। वो मैं आपको ऐसे दिखा देता हूँ। अब रिजल्ट में ऐसे लिखा है, junior court assistant examination 2022 declaration of final result. Date है आज की जो कि है 23/12/2023। और उसमें आगे अगर हम देखें आपका जितना on the basis of junior court assistant examination 2022 and the subsequent interviews conducted by the registry, the following candidates have been empaneled in the order of merit for the post of junior court assistant. अब गाइज ये जो लाइन है ना, ये ध्यान से सुनने वाली है। ये आपके कितने टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज, देखिए ये जितने कैंडिडेट्स हैं ना, इन सबका इम्पैनल हुआ है मेरिट के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये अराउंड कितने लोग सिलेक्शन हुआ है, देखिए सिलेक्शन नहीं, मेरिट में जिनका इम्पैनल्ड में हुआ है वो हुआ 733। अब इसके बाद लिखा है इसमें the above panel of candidates will be valid for a 1 year with effect from 22/12/2023। मतलब ये जो 733 लोग हैं इन लोगों को पैनल पे रखा जाएगा जो कि 22/12/2023 तक रहेगा। और मेरिट जो है टॉप 210 जो कि एक्चुअल नंबर ऑफ वैकेंसीज थी उतने लोगों को सेलेक्ट कर लिया जाएगा। अब उन 210 में से अगर सपोज कोई इंसान ने सेलेक्ट, अ, ज्वाइन नहीं किया तो ये लोग नेक्स्ट 211, 212 पे आप पे जंप करेंगे, तो आपको, और ये कब तक जाएंगे, ये जाएंगे आपके 733 तक, ठीक है। तो अराउंड इतने लोगों को पैनल पे रख के टॉप 210 को सिलेक्शन दे देंगे अभी के लिए। फिर नेक्स्ट हम देख लेते हैं और क्या लिखा है, the list of above name candidates is strictly provisional subject to the verification of requisite documents. अब देखिए वही चीज़ है, सपोज कुछ लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई डॉक्यूमेंट में कोई दिक्कत आती है, उनका डॉक्यूमेंट पूरा नहीं है, उनकी ग्रेजुएशन नहीं, नहीं, नहीं हुई, या फिर कोई फेक सर्टिफिकेट सामने आता है, तो उसका कैंसिल करके टॉप 210 में से अगर कोई भी नहीं कर पाया फिर वो नेक्स्ट नंबर पे जंप कर जाएगा सिलेक्शन का, ठीक है गाइस, समझ आ गया है। और इसके अलावा ऑफिशियल वेबसाइट पे ना कितने नंबर ऑफ मार्क्स स्कोर किए हैं आपने इंटरव्यू में, वो भी शो किए गए हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूं।
अब देखिए ये रहा आपका list of candidates containing marks scored by them in the interview held in connection with junior court assistant examination 2022। मतलब समझ आ गया कि कितने नंबर ऑफ मार्क्स आपने स्कोर किए हैं इंटरव्यू में, वो भी आपका सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर कर दिया है। तो दोनों चीज़ आपको क्लियर हो गई। ये आपका वो लिस्ट, अ, अभी डिस्प्ले होगी कि कितना नंबर ऑफ मार्क्स स्कोर किया। देखिए list of candidates containing marks secured by them in the interview for the post of junior court assistant. ये है आपका marks secured for interview minimum 13 qualifying marks out of maximum 25 marks। ठीक है, ये हो गया आपका रोल नंबर भी है इसमें, और उसके बाद ये सब आपका नाम है, फिर नंबर ऑफ, अ, कितना मार्क्स स्कोर किया आपने, ये सब चीज़ें हैं। तो गाइस हो गया क्लियर, दोनों लिस्ट आपको समझ आ गई होंगी। अगर आपका नाम लिस्ट में है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, और टॉप 210 के मेरिट में है तो फिर तो ऑल द बेस्ट, आपको 100% सिलेक्शन है। आपको बस जाके आपका जो, अ, बेसिक अब जो रिक्विजिट होंगे वो फिल फिल करके आपको ज्वाइन कर लेना होगा। बाकी इसके अलावा कोई भी अपडेट आएगी मैं आपका सुप्रीम कोर्ट jca के रिगार्ड में आपके लिए वीडियो लाके आपको इन्फॉर्मेशन सबसे पहले प्रोवाइड करा दूंगा। अभी के लिए अगर कोई भी डाउट आता है कमेंट बॉक्स ज़रूर भर देना, कमेंट बॉक्स में पूछना, मैं आपकी हर एक query directly from the horse's mouth जो भी अगर होगी मैं आपका आरटीआई के थ्रू पता करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, ये हो गया आपकी सारी चीज़ें। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी और मेरे एफर्ट्स पसंद आते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए। ये था आज का मेरी तरफ से video. Thank you for watching.